Hello friends, welcome to my channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पे। देखिए, ये सामान्य ज्ञान स्पेशल का पार्ट आठ है, आठवां भाग है ये। सात वीडियोस ऑलरेडी चैनल पे अपलोड हो चुके हैं। ये ग्रामीण परिवेश से रिलेटेड क्वेश्चन है। आपको पता होगा कि ग्राम विकास अधिकारी, पंचायत अधिकारी, लेखपाल में ग्रामीण परिवेश का एक अलग ही सिलेबस होता है। सामान्य ज्ञान में दो पार्ट होते हैं, एक इससे पूछे जाते हैं क्वेश्चन। इसमें ग्रामीण योजनाएं, ग्रामीण में जो खेत हैं, उनकी फसल है, उनकी प्रजाति हैं, इंस्टीट्यूट्स हैं जो गांव से रिलेटेड, ग्राम पंचायत से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ये सारे के सारे क्वेश्चन हमने इसमें कवर किए हैं। ग्रामीण से जो पॉलिटिकल जो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं पॉलिटिक्स से रिलेटेड, वो भी सारे क्वेश्चन आपको चैनल पे मिल जाएंगे। आप वीडियोस को पूरा देखिएगा और सारे वीडियोस देखे देखिएगा। I am sure आपको यहाँ से क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेंगे। अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। चलिए तो फिर बिना लेट करते हुए पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देखिए, क्षेत्रफल की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सर्वाधिक बाढ़ प्रभावित क्षेत्र कौन सा है? तो देखिए, ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, उत्तर प्रदेश के आरओ के एग्जाम में पूछा गया है। तो ये है पश्चिमी क्षेत्र जो होता है, उत्तर प्रदेश की बात हो रही है, आप यहाँ पे ध्यान रखिएगा। उत्तर प्रदेश के जो पश्चिमी क्षेत्र है वहाँ पे सबसे ज़्यादा बाढ़ की संभावना होती है। उत्तर प्रदेश की प्रमुख तिलहनी फसल कौन सा है? तो ये सरसों की होती है, राई या सरसों जो होती है सबसे ज़्यादा यहाँ की तिलहनी फसल, यानी तेल सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में सरसों से ही उत्पादित किए जाते हैं। अब जैसे केरल साइड या कर्नाटक साइड चले जाओ, उधर क्या होता है कि आसाम वगैरह में इधर आ, सबसे ज़्यादा ऑयल अगर यूज़ होते हैं तो वो कोकोनट ऑयल होते हैं, वहाँ से उससे सब्जियाँ भी बनाई जाती हैं। मार्मालेट को बनाने के लिए सबसे उपयुक्त क्या है? ठीक है, मार्मालेट को बनाने के लिए सबसे उपयुक्त है वो है संतरा, ठीक है, ऑरेंज। अंगूर में बीज रहित होने का कारण क्या है? देखिए, ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका पूछने का मतलब है अंगूर में जो बीज नहीं होते हैं, यानी दाने नहीं होते हैं, उसका मतलब क्या है? बिना बीज का होता है, उसका मतलब है स्टोनोस्पर्मोकॉर्पी। स्टोनोस्पर्मोकॉर्पी याद रखिएगा, अंगूर में बीज न होना, बीज रहित होने का कारण है स्टोनोस्पर्मोकॉर्पी के कारण होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नींबू के रस में तीखापन किसके कारण होता है? तो नींबू के रस में तीखापन होता है लिमोनिन के कारण।
बाथरूम फल के नाम से जाना जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बाथरूम फल के नाम से जाना जाता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है ये, आप इसको देख लीजिएगा क्योंकि पूछा जा सकता है यार, क्वेश्चन कहीं से भी पूछे जा सकते हैं आजकल के कंपटीशन में। आंवला उत्पत्ति स्थान कौन सा है? देखिए स्थान की बात हो रही है यहाँ पे, ना होगा, देख लीजिएगा, स्थान की बात हो रही है, स्था है तो स्थान है भारत में आंवला जो है सबसे पहले हुआ था। ललित किस्म है, ललित किसकी किस्म है? अमरूद की फसल की है। देखिए गाइज यहाँ पे क्वेश्चन, ये एक दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो फसलें होती हैं, किस इसकी फसल किस किस्म की है। आ, ये क्वेश्चन आपके ग्राम पंचायत अधिकारी, लेखपाल और वीडियो जैसे एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाएगा, लेखपाल में भी पूछा जाता है। तो आई होप कि आप इसको देखेंगे पूरा और अच्छे से याद करके जाएंगे एग्जाम में। पाउडरी मिल्ड्यूस किस फल का रोग होता है? तो ये होता है आम में, आम में इस तरीके का एक रोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। दो मुख्य फसलों के मध्य उगाई गई कम अवधि की फसल कहलाती है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि दूसरे दो, अ, मध्य मतलब किसी दो फसल उगाई जा रही हैं तो उसमें कम अवधि में, तो जो टाइम पीरियड की बात कर रहा है, दो मुख्य फसलों के मध्य उगाई गई कम अवधि की फसल, मतलब जैसे आप ये समझिए कि गेहूं है, गेहूं कटता है तो लोग क्या करते हैं, खेतों को पूरा छोड़ देते हैं, उसके बाद क्या करते हैं, धान की ही बुआई करते हैं। तो ये एक पीरियड होता है, तो उस बीच में उसको म-, दो फसलों के बीच में ही को कहते हैं शॉर्ट पीरियड टाइम के लिए, जो बहुत जल्दी उसमें हम लगा दें और उसकी फसल काट करके निकाल लें, तो उसको क्या कहते हैं, इसको कैच क्रॉप कहते हैं, उसको कैच क्रॉप कहते हैं। इसको आप नाम से याद कर सकते हो, कैच, कैच फॉर कैंची, तो आप समझ लोगे जल्दी से काट के जिसको निकाल लो, कम समय के लिए कैच क्रॉप यूज़ किया जा सकता है। ठीक है, नाइट्रोजन के जैविक स्थिरीकरण में कौन सा तत्व अत्यंत महत्वपूर्ण है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस ये। नाइट्रोजन के जैविक स्थिरीकरण में कौन सा तत्व अत्यंत महत्वपूर्ण है? तो ये मॉलिब्डेनम, मॉलिब्डेनम जो है बहुत इंपॉर्टेंट है नाइट्रोजन के जैविक स्थिरीकरण के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत निर्माण योजना कब शुरू की गई थी? तो 16 दिसंबर 2005 को भारत निर्माण योजना का स्टार्टिंग किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निर्भय फंड की स्थापना महिला सशक्तिकरण हेतु कब शुरू किया गया था? देखिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दो तरीके से हो जाते हैं। पहला तो ये कि भाई निर्भया फंड आपको स्टार्ट पता है किस तरीके से स्टार्ट किया गया था, उस तरीके से। दूसरी महिला सशक्तिकरण की अगर बात हो रही थी, आपको पता है गवर्नमेंट सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा, अ, महिला सशक्तिकरण को लेकर के काम कर रही है, तो ये हुआ था 2013 में महिला सशक्तिकरण निर्भय फंड की स्थापना हुई थी।
अहिल्या एवं पूजा की फसल किसकी प्रजाति है? तो ये सोयाबीन की प्रजाति है। भू सर्वेक्षण में किस यंत्र का प्रयोग करते हैं? तो चैन, देखो जरीब अभी बात देख, इसके पहले वाले वीडियो में जरीब जरीब आ रहा था, तो मुझे कमेंट बॉक्स में भी पूछा गया कि जरीब क्या है। तो जरीब एक मैंने बताया था कि एक तरीके का नाप पद्धति होती है जिसके थ्रू हम नापते हैं ज़मीनों को। तो भू संरक्षण में किस यंत्र की जरीब होती है, प्लेन टेबल होता है, दिक्सूचक कंपास, इस तरीके का होता है। ढालू भूमियों को नापने में होता है तो ढालू भूमियों के साहुल का प्रयोग किया जाता है। ढाल वाली भूमियाँ जो होती हैं उनको नापने के लिए साहुल। देखिए ये लेखपाल के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि इसमें यार पूछे इसी तरीके से क्वेश्चन जाते हैं। जो एक्स लेखपाल होते हैं, ग्राम विकास अधिकारी, पंचायत अधिकारी, उनसे रिलेटेड जो वर्क होते हैं वो क्या वर्क करते हैं भाई, खेतों की नाप जो होती है वो लेखपाल को करनी होती है। तो इस वजह से तो ये सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाते हैं। ढालू भूमियों को नापने हेतु साहुल का प्रयोग, और आप जाएंगे इसमें जॉब करने तो आपको ये पता होना चाहिए। इस तरीके से ये क्वेश्चन आपको आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। रेवेन्यू जरीब कितनी लंबी होती है, वेरी इंपॉर्टेंट है, तो आपको पूछ सकता है रेवेन्यू जरीब जो होती है वो तैंतीस फीट की होती है, थर्टी थ्री फीट की होती है रेवेन्यू जरीब जो होती है, यानी कि चेन होती है एक, वो नाप की पद्धति होती है, एक तरीके का नापने की व्यवस्था है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे गाइस आ जाता है कि ये कि भारत में किस पंच, किस स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था है, कितने स्तर की, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पूछा जाता है ये क्वेश्चन। तो आप समझ लीजिए कि ग्राम विकास अधिकारी इन सब एग्जाम के लिए तो इम्पोर्टेंट है ही है, आयोग के जितने भी एग्जाम होते हैं ये क्वेश्चन पूछे गए हैं। भारत में कितने स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था यानी कितने स्तर की है, तो त्रिस्तरीय यानी तीन स्तर की गांव में व्यवस्था की गई है। एक और क्वेश्चन आ गया, पंचायती राज व्यवस्था सर्वप्रथम कब और कहाँ से स्टार्ट किया गया। देखिए इसमें दो क्वेश्चन बनते हैं, कब स्टार्ट किया गया तो ग्यारह अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में। कहाँ पर स्टार्ट हुआ था, आंध्र प्रदेश में। आंध्र प्रदेश के किस जिले में हुआ था मैं अभी बता दे रहा हूँ, आंध्र प्रदेश के नागौर जिले में पंचायती राज व्यवस्था की स्टार्टिंग की गई थी। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन आपको किसी भी तरीके से याद कर लेना, चाहे रट लेना, कुछ भी कर लेना। ग्यारह अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को आंध्र प्रदेश के नागौर जिले में पंचायती राज व्यवस्था की स्टार्ट किया गया था, वहीं से सबसे पहले। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। पंचायती राज व्यवस्था किस संविधान संशोधन से संबंधित है? तो पंचायती राज व्यवस्था किस संविधान से है भाई? ये तिहत्तरवां संविधान संशोधन से। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, संविधान संशोधन तिहत्तरवें से है। पंचायती राज व्यवस्था किस के अनुसूची में जोड़ी गई, मतलब किस अनुसूची में जोड़ी गई पंचायती राज व्यवस्था, किस अनुसूची में जोड़ी गई थी, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पंचायती राज व्यवस्था जोड़ी गई थी ग्यारहवीं अनुसूची में। देखिए ये फिर से मैं एक क्वेश्चन रिपीट कर दे रहा हूँ इनको ताकि आपको याद हो जाए, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए पहला क्वेश्चन है, कितने स्तर की पंचायती राज व्यवस्था है? वो तीन स्तर की है। कब स्टार्ट हो गया, कहाँ स्टार्ट हो गया? ग्यारह अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को आंध्र प्रदेश के नागौर जिले से हुआ था, ये भी याद कर लीजिएगा, नागौर पूछ लेता है। पंचायती राज व्यवस्था किस संविधान संशोधन से संबंधित है? ये तिहत्तरवें संविधान संशोधन से संबंधित है। नेक्स्ट देख लेते हैं, पंचायती राज व्यवस्था संविधान किस अनुसूची में जोड़ी गई थी? ग्यारहवीं अनुसूची में जोड़ी गई थी, ये भी याद कर लीजिएगा, तो ग्यारहवीं अनुसूची में जोड़ी गई। पंचायतों में प्रत्येक स्तर पर महिलाएं हेतु आरक्षण कितना है? वन बाई थर्ड, यानी कि टोटल जो वहाँ पे पंचायती स्तर पे सीटें होती हैं उसकी वन बाई थर्ड। और ये इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाएगा, महिला सशक्तिकरण मैंने बताया तो आरक्षण रिजर्वेशन की बात हो रही, तो वन बाई थर्ड जो होता है उनका रिजर्वेशन होनी चाहिए पंचायतों में महिलाओं का टोटल सीट का। पत्ता गोभी में ब्लैक रोग, ब्लैक लेग बीमारी लगने का कारण क्या होता है? तो वो जीवाणु के कारण होता है। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक सिंचाई किस साधन द्वारा होता है? वेरी इंपॉर्टेंट, कुएं नलकूप के द्वारा सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में सिंचाई की जाती है। केन एवं बेतवा नदी को जोड़ने समझ-, संबंधी समझौता किन दो राज्यों के बीच हुई थी? वेरी इंपॉर्टेंट है। देखिए केन और बेतवा जो है मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के बीच में ये किया गया था। ये वीडियो यहीं पे समाप्त होता है पच्चीस क्वेश्चन का। I hope कि आपको कंटेंट अच्छा लगा। अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अच्छा लगा हो तो उसको लाइक भी कर दीजिए, डिसलाइक भी कर सकते हैं। Thank you, thank you for watching.